हेलो एवरीवन, मैं उपेंद्र तिवारी। आज हम बात करेंगे Volume surface area एक चैप्टर है जिसमें टॉपिक है कोन। आज हम बात करेंगे कोन के कर्व surface area के बारे में। हम curved surface area के बारे में क्या जानते हैं कि इसका फॉर्मूला होता है पाई आर एल, लेकिन ये फॉर्मूला आता कैसे है आज हम उस फॉर्मूले की डेरिवेशन सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे पास में एक कोन है जिसके पास में रेडियस है आर और इसके पास है हाइट एच और स्लैंट हाइट जो है वो है एल। अब मैं यहां पर अगर मैं बात करूं तो क्या मुझे यहां पर एक सर्कल नजर आया? अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि कर्व surface area हमारे पास में क्या फॉर्मूला होता है पाई आर एल, और यहां पर एक सर्कल नजर आया। अगर मैं बात करूं सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल क्या होगा तो हम क्या लिखेंगे टू पाई आर. क्या लिखेंगे टू पाई आर. अब हम क्या करते हैं, इस कोन को, इस कोन को हम कट करते हैं। अगर मैं इस कोन को कट करूं तो क्या मेरे पास में कुछ इस तरीके का शेप नजर आएगा? अगर मैं उस कोन को कट करके ओपन करूंगा तो मेरे पास कुछ इस तरीके का शेप नजर आएगा। इस कोन से और इस शेप को हम थोड़ा सा ऑब्जर्व करेंगे कि क्या चेंजेस आते हैं। मैंने क्या देखा कि यहां पर जो एल था स्लांट हाइट वो अब कन्वर्ट हो चुका है रेडियस, ये कन्वर्ट हो चुका है रेडियस में, और जो मेरे पास ये सर्कल था अब वो कन्वर्ट हो चुका है इस लेंथ में। अगर मैं देखूं फिर से तो मेरे पास में जो ये सर्कल था ये कन्वर्ट हो चुका है मेरा इस आर्क में। अगर मैं बात करूं ए बी क्या है, ए बी क्या है मेरे पास आर्क दिया हुआ है, और अगर मैं बात करूं सरकमफेरेंस ऑफ अ सर्कल मेरे पास जो था वो टू पाई आर था, और लेंथ ऑफ ए बी के बारे में बात करूं तो क्या वो इक्वल होगा, क्या वो इक्वल होगा ए बी के? बिल्कुल, क्योंकि ये लेंथ जो हो गया वो बिल्कुल इक्वल होगा। अब हम बात करने वाले हैं कि वो डेरिवेशन बनेगी कैसे। अगर मैं यहां पर देखूं तो क्या ये सेंटर होगा? बिल्कुल, और यहां पर कुछ ना कुछ ये थीटा बना रहा होगा तो उसे मैंने डिनोट कर दिया थीटा से। ओके, कुछ एंगल होगा तो थीटा से हमने उसे डिनोट कर दिया। अब हम बात करते हैं कि इसमें कन्वर्ट क्या करना है। तो हमारे पास में यहां पर ए बी गिवन में दे रखा है जिसके बारे में हम जानते हैं। तो अगर मैं लिखूं कि length of A B, length of A B जो होगा क्या मुझे पता है टू पाई आर होगा? बिल्कुल, क्योंकि सर्कल का सरकमफेरेंस था। अब हमारे पास में यहां पर थीटा गिवन में दे रखा है कि थीटा हमने मान लिया है, तो लेंथ ऑफ आर्क क्या होगा? लेंथ ऑफ आर्क मेरे पास में टू पाई are दे रखा है, और अगर मैं बात करूं लेंथ ऑफ आर्क के बारे में, लेंथ ऑफ आर्क तो मेरे पास में नजर आएगा कि theta by three sixty two pi L होगा। क्यों होगा? क्योंकि अब जो आर्क है मेरे पास में वो वहां पर रेडियस एल के अकॉर्डिंग बात करूंगा। किसके अकॉर्डिंग? एल के अकॉर्डिंग। बट मुझे पता है कि ए बी जो आर्क है उसकी वैल्यू मेरे पास में टू पाई आर गिवन में दे रखा है, तो मैंने कहा लेंथ ऑफ आर्क मेरे पास क्या लिखा हुआ है टू पाई आर, Theta by 360 into two pi L. अगर मैं यहां पर देखूं तो r is equal to मेरे पास में आ गया theta by 360 into L आ चुका है। ओके, r का वैल्यू निकल गया। लेकिन हमें क्या बात करनी है, जब मैंने कोन को कट किया था तो कहीं ना कहीं मुझे इसके बारे में बात करना है कि जो ये मेरे पास में पूरा का पूरा शेप नजर आ रहा है, मुझे इसके एरिया के बारे में बात करनी है। जो एरिया होगा ये क्या होगा, अगर मैं बात करूं तो एरिया ऑफ सेक्टर क्या होगा, तो एरिया जो होगा वो क्या होगा, theta by 360 into pi L square होगा। क्या होगा, पाई एल स्क्वायर। और अगर मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से लिखूं, theta by 360 into pi, और मेरे पास में यहां पर लिखा हुआ है एल इंटू एल लिखूं, तो मैं क्या यहां पर यह लिख सकता हूं कि theta into L divide by 360 is equal to R, yes और नो। अगर मैं यहां पर देखूं तो ये आर के इक्वल है और इंटू में आ जाएगा पाई इंटू एल। तो मेरे पास जो एरिया बनेगा मेरे पास वो होगा पाई आर एल। तो जो हमारे पास में डेरिवेशन आती है वो कुछ इस तरीके से होता है, पाई आर एल जो है हमारा ये क्या है, curve surface area of cone का। तो ये है हमारा फॉर्मूला जो हमने ड्राइव किया है। अब हम यहां पर देखते हैं कि इसमें टोटल SURFACE AREA क्या हो सकता है। इसमें अगर मैं बात करूं तो मेरा ये कोन है और अभी मैंने देखा कि यहां पर एक सर्कल होता है, और अगर मैं सर्कल का एरिया बात करूं तो पाई आर स्क्वायर होता है। तो टोटल SURFACE AREA क्या होगा, total surface area of cone जो होगा वो होगा पाई आर एल, क्योंकि हमने देखा कि ये जो कर्व SURFACE AREA होगा इस कोन का वो क्या होता है, पाई आर एल। लेकिन हमें यहां पर यह नजर आ रहा है कि एक सर्कल का भी एरिया हमें ऐड करना पड़ेगा, तो जो होगा पाई आर स्क्वायर. और अगर मैं यहां पर कॉमन लूंगा पाई आर, तो मेरे पास होगा formula pi R L plus R. ये फॉर्मूला होगा total surface area of cone का। अब अगर मैं यहां पर बात करूं तो मेरे पास एक फॉर्मूला और भी होगा कि स्लैंट हाइट एल ये है, तो L square is equal to H square plus R square. तो एल का जो वैल्यू होगा वो आ जाएगा under root H square plus R square. ये थे हमारे फॉर्मूला कि कर्व SURFACE AREA का फॉर्मूला ड्राइव कैसे हुआ, टोटल SURFACE AREA का फॉर्मूला कैसे आता है, और ये था पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग हम इसे देख सकते हैं। अब हम इस पे एक एग्जांपल करते हैं। Find the curve surface area and total surface area of cone if its slant height is 21। हमें गिवन में दे रखा है slant height L is equal to 21 centimetre and radius 7 दे रखा है, तो R is equal to 7 centimetre. हमसे बोल रहा है कि कर्व SURFACE AREA, तो कर्व SURFACE AREA का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, पाई आर एल। पाई का वैल्यू हो गया 22 बाई 7 R is equal to 7 and L is equal to 21. 22 into 21 हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आ जाएगा 462 सेंटीमीटर स्क्वायर, 462 सेंटीमीटर स्क्वायर। और अगर हम बात करें टोटल SURFACE AREA के बारे में तो हमारे पास फॉर्मूला होगा total surface area of cone is equal to pi R L plus R. 22 by 7, 7, 21 plus 7, हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा 22 इंटू 28 एंड मल्टीप्लाई करेंगे 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमारे पास में ये रहेगा कर्व SURFACE AREA कितना आया है 462 centimetre square and total surface area of cone is 616 centimetre square. तो ये रहे हमारे क्वेश्चन के कर्व SURFACE AREA, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन हमसे कैसे पूछे जाते हैं। Thank you.